आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि अगर दो पॉइंट्स हैं ए और बी और ये लाई कर रहे हैं y is equal to x square पर, और इस तरह से हैं कि O A vector dot I मतलब ओ ए और आई का डॉट प्रोडक्ट जो है ना वो वन है और ओ बी वेक्टर और जे का डॉट प्रोडक्ट है वो फोर है। ओ अपना origin है और ए और बी के बारे में बोला गया है कि ए अपना फर्स्ट क्वाड्रेंट में है और बी जो है ना वो सेकंड क्वाड्रेंट में है। तो हमसे पूछा गया है कि भाई O A dot O B क्या होगा, डॉट प्रोडक्ट ओ ए और ओ बी का क्या होगा, और अपने पास ऑप्शंस भी हैं। ठीक है, तो देखो अब पहले अपना कर्व मान लेते हैं। कर्व अपना क्या था, y square y equal to x square था। ठीक है, तो अगर ये कोई ये अपना प्लेन है मतलब कोऑर्डिनेट एक्सिस है, यहाँ पर एक पॉइंट है एक्स कॉमा वाई। ठीक है, तो इसको वेक्टर फॉर्म में अगर हम लिखते हैं, ये ओ है और ये ये मान लो ए है। ठीक है, तो ये ओ ए वेक्टर हम कैसे लिखते हैं, कैसे लिखते हैं, अगर ओ जीरो जीरो है ना तो इस वजह से ओ, ओ मतलब origin जीरो जीरो होगा ही, तो इसको हम ओ ए वेक्टर को लिखते हैं हम क्या y minus zero x y minus zero j cap और x minus zero i cap, मतलब overall x cap y cap y j cap ऐसे लिख सकता हूँ मैं। ठीक है, ओवरऑल यही ना रिप्रेजेंटेशन होता है ओ ए वेक्टर का। इसी तरह ओ बी वेक्टर अगर है तो उसका रिप्रेजेंटेशन अगर ये एक्स वन वाई वन मैं मान लेता हूँ और तो और वो एक्स टू वाई टू मैं मान लेता हूँ। ठीक है, तो उसका रिप्रेजेंटेशन इस तरह से होगा। ठीक है, चूँकि एक्स वन वाई वन इस कर्व पर लाई कर रहा है तो इसका मतलब ये भी तो हो सकता है कि भाई एक्स वन अगर मैं इसमें रखूँ तो सेटिस्फाई करना चाहिए, मतलब y one is equal to क्या हो जाएगा एक्स वन का स्क्वायर और y two is equal to क्या हो जाएगा एक्स टू का स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ से मेरा जो ओ ए वेक्टर बना वो क्या बना देखो, एक्स वन आई कैप और प्लस वाई वन की जगह मैं लिख देता हूँ एक्स वन का square, x one square j cap. ठीक है, और इसी तरह ओ बी मैं लिख देता हूँ, O B vector, O B vector क्या होगा देखो एक्स टू एक्स टू लिख दिया i cap i cap plus j cap की जगह ये वाई टू है ना, तो वाई टू की जगह एक्स टू का स्क्वायर लिखो, एक्स टू का स्क्वायर और ये रहा जे कैप। ठीक है, अब हमारे पास डॉट प्रोडक्ट है कि ओ ए डॉट आई ये हो, होगा कितना, वन होगा। ठीक है, तो हम डॉट प्रोडक्ट जानते हैं कि भाई आई का आई के साथ होगा, जे का जे के साथ होगा। ठीक है, और साथ ही साथ उसके अलावा जो भी होगा उसकी वैल्यू जीरो आ जाएगी और स्केलर क्वांटिटी ये होती है और है भी देखो वन है ना, तो x i x one i plus x one का स्क्वायर जे, इसको अगर मैं आई के साथ डॉट प्रोडक्ट करूं तो देखो क्या आएगा, जे वाला तो खत्म, आई के साथ इसका होगा तो देखो एक्स वन आ जाएगा ठीक है, तो एक्स वन, और हमको ये दिया गया है वन, ठीक है, तो इसका मतलब एक्स वन की वैल्यू वन, तो वाई वन की वैल्यू भी निकल जाएगी यहाँ से। देखो वाई वन होगा क्या, एक्स वन का स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर मतलब वन, ठीक है, मतलब वाई वन क्या हो गया, वन हो गया, ठीक है। चलो आगे, तो ओ बी अपना क्या था, देखो ओ बी अपना ओ बी वेक्टर था वो x two i cap plus x two का स्क्वायर जे कैप ये था, और O B dot J cap ये हमको गिवन है फोर, ठीक है, तो इसका डॉट प्रोडक्ट जे के साथ करोगे तो क्या बचेगा, x two x two i cap plus x two का स्क्वायर जे कैप डॉट क्या जे कैप। तो देखो आई वाला टर्म तो जीरो, ये बस आएगा, तो क्या आएगा इसकी वैल्यू, एक्स टू का स्क्वायर आएगा, ठीक है, इक्वल होगा किसके, फोर के। तो एक्स टू की वैल्यू क्या आ सकती है, प्लस माइनस टू आ सकती है, ठीक है, लेकिन एक्स टू की वैल्यू हमें क्या लेना है, माइनस टू लेना है। क्यों लेना है, क्योंकि हमारा जो बी वेक्टर है ना वो सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, और सेकंड क्वाड्रेंट में देखो इधर क्या है, सेकंड क्वाड्रेंट तो ये है, ठीक है, तो इसको इस जगह पर ये x की वैल्यू कितनी होती है, माइनस होती है, ठीक है, तो मतलब ओ बी वेक्टर यहाँ से हमारा बन गया क्या, एक्स टू मतलब two minus two i cap और प्लस एक्स टू का स्क्वायर मतलब फोर जे कैप, ठीक है। चलो तो ओ बी वेक्टर भी हमको पता है और ए ओ ए वेक्टर भी पता है। देखो यहाँ पर कोई हमें सोचने की ज़रूरत ही नहीं थी कि एक्स ये पॉजिटिव लेना है कि नेगेटिव लेना है, हमारे पास पॉजिटिव वैल्यू ही आ रही थी और ए को बोला भी गया था कि भाई वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, ठीक है। चलो तो हम क्या करते हैं, O A dot O B निकालते हैं। ओ ए अपना क्या है, वन मतलब आई प्लस जे कैप है, ठीक है, वन वन है ना, एक्स टू और वाई टू, ठीक है, डॉट इसका करना है minus two i plus four j करना है, ठीक है। चलो तो यहाँ से ये आई का आई के साथ मल्टीप्लिकेशन होगा और जे का जे के साथ मल्टीप्लिकेशन होगा, तो देखो वन इंटू माइनस टू क्या हो जाए, माइनस टू, और वन इंटू फोर मतलब प्लस फोर, ठीक है, तो इसकी वैल्यू कितनी आई है, टू आई है। ऑप्शन देख लो, ऑप्शन नंबर सेकंड क्या है, सही है। होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।